आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ ये स्टैक के Terms दिए गए है तो हमें इनको दोनों को मैच करना है आपस में तो आईए कोलम 1 के अंदर जो A पर Point पर गिवन है वो क्या है FE in Solid State FE in Solid State जो है इन में से सब में से क्या होगा देखिए Electrolite Conductor P Type Semiconductor Electronic Conductor और Non-Polar Insulator तो जब Iron होता है Solid State में तो वो Electricity का Conductor होता है इसलिए वो Electronic Conductor हो जाएगा Electronic Conductor अब अगला आता है NaCl in Molten State तो जब जब एनने सील क्या है Electrolite है जो कि अगर हम Water के साथ Dissolve करें तो वो Soluble होता है और वो Ions में तूट जाता है तो यह एक Electrolite है यह होगा Electrolite Conductor Electrolite Conductor अब आता है गाई CO2 in Solid State तो गाईज जो Carbon Di-Oxide है इसमें Metals नहीं है और यह Polar भी नहीं है क्योंकि Ionic और Covalent किसी भी टाइप का यह Bond नहीं वननेगा ठीक है तो हम अगर देखें Sorry Ionic Bond इसमें नहीं बनेगा तो अगर हम इसमें देखें तो क्या बच्चता है हमारे पास P-Type Semiconductor Electrolite Conductor Electronic Conductor और Non Polar Insulator तो गाईज जो CO2 होता है Solid State में उसमें Current Flow नहीं करता और यह Polar भी नहीं होता तो यह क्या होता है Non Polar Insulator Next आता है गाईज Silicon Dope with Aluminium तो गाईज जब डोपिंग कर देते हैं Silicon की Aluminium के साथ तो यह क्या हो जाता है पहली बात तो जो Silicon है उसका अगर हम देखें तो वो क्या होगा Silicon होगा Semiconductor अब उसमें डोपिंग की हमने Aluminium की Aluminium के अंदर Silicon से उसके जो Valence Cell होती है उसमें एक Electron कम होता है ठीक है गाईज तो Electron जब कम होगा यह होगा हमारा Semiconductor Silicon और जब डोपिंग की Aluminium की तो इसकी वज़े से One Less Electron होता है इसमें Valence Cell में Valence Cell के अंदर ठीक है गाईज जब Less Electron होगा तो क्या होगा Whole Create हो जाएगा Whole Creation और जो की P Type Semiconductor बना देगा इसे ठीक है गाईज तो Semiconductor तो था ही है अब यह होगा P Type Semiconductor तो यहाँ पर आजाएगा P Type Semiconductor ठीक है गाईज तो Options हमने सारे Match कर दी हैं अब अगर हम इसके सामने लिखें तो देखिए क्या बन जाएगा हमारे Answers यहाँ पर मैं लिखता हूँ A B C और D इनके सामने मैं लिख देता हूँ 3 A का 3 था Electronic Conductor जो था B का जो था वो 1 था C का जो था 4 और D का जो था 2 तो यह हमने correctly हमारे Answers मैच कर लिए है Thank you guys Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट आप या WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8400400 पर